जय हिंद दोस्तों, मैं रजनीश चौहान Exam tarkash के शिक्षा मंच पे आप लोगों का स्वागत करता हूं। और आपको पता होगा कि 78वां स्वतंत्रता दिवस हम मनाने जा रहे हैं और हमारे देश में हमारे देशवासी हर्षोल्लास से इसको मनाते हैं। और इसी के क्रम में आज हाफ ट्वेंटी शो में आप लोगों के लिए अपने झंडे के बारे में आज आपको हम पूरा डिटेल बताने वाले हैं। तो बताने से पहले पहले हम अपने झंडे को सैल्यूट करते हैं, इसके बाद आगे बढ़ेंगे। चलिए, तो हाफ में हाफ ट्वेंटी शो में आप लोगों का स्वागत है मित्र। और आगे बढ़ते हैं हम लोग, छोटा सा शो है तो इसके बारे में आगे बढ़ेंगे। आप देख सकते हैं भारतीय तिरंगे का इतिहास और महत्व क्या होता है, इसके बारे में आप डिटेल पढ़ना है मित्र। आप देख सकते हैं। इसके बाद आप चलेंगे आगे धीरे धीरे, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज, इसके बाद डिटेल दिया गया है नीचे, एक एक पॉइंट को हम लोग ध्यान से देखेंगे। तो सबसे पहले मार्कर को ले लेते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। ध्वज निर्माता कौन है? तो उनका नाम है पिंगली वेंकैया। कौन है? पिंगली वेंकैया। और झंडे का अध्ययन किसमें किया जाता है? तो बैकिस्कोलॉजी, बैकिस्कोलॉजी याद रहेगा। लंबाई और चौड़ाई का अनुपात आप लोग को भली भांति पता होगा मित्र, तीन संबंध दो का होता है। समझ रहे हैं आप लोग? तिल्लियां कितनी होती हैं? तो 24 होती हैं, आप देख सकते हैं, समझ पा रहे हैं आप। और राष्ट्रीय ध्वज को sanvidhan में शामिल कब किया गया है? तो 22 जुलाई 1947 को किया गया है। इतना तो समझ में आ रहा है। ध्वज निर्माता पिंगली वेंकैया है, तो ये किस सन में? तो आप देख सकते हैं 1921 में। और ये किस राज्य से बिलोंग करते हैं भाई? तो आंध्र प्रदेश से करते हैं। किस राज्य से? आंध्र प्रदेश। और हमारे झंडे में मूल रंग कितने होते हैं भाई? मूल रंग तो आपके तीन ही है। और कुल रंग कितने हैं? कुल रंग तो आप बता सकते हैं चार। ये कुछ भाई को नहीं समझ में आ रहा होगा तो आप समझ लीजिए। टोटल रंग अगर पूछेगा तो चार, आ केवल मूल रंग तो तीन ही होते हैं, केसरिया, सफेद और हरा। और कुल में कितने होते हैं? केसरिया, सफेद, हरा और गहरा नीला, जिससे हमारा अशोक स्तंभ चक्र बना होता है। समझ रहे हैं ना? और झंडा दिवस कब मनाते हैं? तो 7 दिसंबर को मनाते हैं। याद रहेगा क्या? अगले स्लाइड की ओर चलते हैं हम लोग। और आप देख सकते हैं भारतीय ध्वज कैसा है, तो आप बता सकते हैं कि भारतीय ध्वज जो है वह आपका तिरंगा है, और जो कि फ्रांस की क्रांति से अभिप्रेरित है। क्या है? अभिप्रेरित है। ये पूछ चुका है कई बार क्वेश्चन कि भारतीय ध्वज किस क्रांति से प्रेरित है, फ्रांसीसी क्रांति, अमेरिकन क्रांति या रूसी क्रांति? तो आप बता सकते हैं फ्रांसीसी क्रांति।
आ, गहरा केसरिया रंग किसका प्रतीक होता है? गहरा केसरिया रंग किसका प्रतीक होता है भाई, आप बताइएगा किसका प्रतीक होता है? तो आप बताएंगे शक्ति व साहस का प्रतीक होता है। सफेद रंग किसका प्रतीक होता है, आप बता सकते हैं किसका प्रतीक होता है सफेद रंग? तो आप कह सकते हैं शांति सत्य का प्रतीक होता है। हरा रंग किसका प्रतीक होता है मित्र? तो आप बता सकते हैं भाई हरा रंग किसका प्रतीक है? तो हरियाली का। और आपको पता है भारत एक कृषि प्रधान देश है मित्र, इसलिए आप लोग सुने होंगे हरा रंग है हरी हमारी, ये आप गीत भी सुने होंगे मित्र। भारतीय ध्वज में 24 तिल्लियां आ, किसका प्रतीक है भाई? तो ये 24 घंटे का है। किसका है? 24 घंटे। अगला है, विश्व में कपड़े झंडे का प्रयोग सर्वप्रथम किस देश ने किया था? तो आप बताएंगे भाई वह कौन है? इटली। समझ पा रहे हैं ना? इससे पहले प्लास्टिक के झंडे फहराए जाते थे, लेकिन पूरे वर्ल्ड में कपड़े के झंडे का प्रयोग इटली ने किया था, याद रखिएगा आप लोग। विश्व में सर्वप्रथम झंडा फहराने की प्रथा किस आ, ने चालू की थी? मतलब आपसे कह रहा है विश्व में सबसे सर्वप्रथम झंडा फहराने की प्रथा किसने चालू की थी? तो आप देख सकते हैं महाद्वीप की बात बोलेगा तो आप चले जाएंगे यूरोप, और देश सन पूछ देगा तो 1219 में, और देश डेनमार्क है, राजधानी कोपेनहेगन, मुद्रा यूरो। इतना याद रखिएगा। विश्व में झंडा फहराने सबसे पहले शुरू किसने किया था? तो डेनमार्क में। याद रहेगा क्या, किसने किया था? डेनमार्क ने। आगे देखते हैं, किस देश का राष्ट्रीय ध्वज त्रिकोण है भाई? कैसा है? त्रिकोण है। तो आप बोलेंगे नेपाल का। कौन सा है? नेपाल। किस देश के झंडे पर उस देश का भौगोलिक, देख रहे हैं, उस देश का चित्र ही अंकित है? तो आप बोलेंगे साइप्रस। और ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है पेपरों में, तो ध्यान रहे कौन सा है? साइप्रस है, याद रहेगा। भारत में आम नागरिकों को झंडा फहराने की अनुमति पूर्ण रूप से कब दे दी गई? तो 26 जनवरी 2000 को। देख रहे हैं कब कह रहा है? 26 जनवरी 2000 को। क्लियर है क्या आप लोग? आगे विश्व में तिरंगा देख रहे हैं, विश्व में तिरंगा आ झंडे का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो महाद्वीप में यूरोप और देश में नीदरलैंड ने तिरंगे झंडे का प्रयोग किया है, और पहले नाम इसका हॉलैंड था नीदरलैंड का, राजधानी एम्स्टर्डम, मुद्रा यूरो, और 1572 में इन्होंने फहराया था। और वह तीन रंग कौन कौन से थे? तो लाल, सफेद और नीला। इनमें से भारतीय झंडे में केवल एक ही रंग मिल रहा है, सफेद, व्हाइट।
आ, आप देख सकते हैं इसके बाद आप लोग को आ, बताया भी गया है 22 जनवरी 2000, 22 जनवरी 2004 को उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश वी एन खरे की अध्यक्षता में खंडपीठ ने अपने निर्णय में स्पष्ट किया कि नागरिकों द्वारा अपने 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 भवन, निजी संस्थान एवं संस्थाओं आदि पर राष्ट्रीय ध्वज फहरा सकते हैं। देख रहे हैं कितना मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि हर एक व्यक्ति अपने भवन, निजी संस्थाओं और आ, आपके संस्थानों पर फहरा सकते हैं। ये कब? 22 जनवरी 2004 को निर्णय लिया गया था और उस समय अध्यक्ष कौन थे? तो वीजी खरे। याद रहेगा क्या? वीजी खरे। कंप्लीट है। और sanvidhan के अनुच्छेद 19 एक के तहत मूल अधिकार है, ये हमारा मूल अधिकार है ध्वज फहराना। चलिए आगे देख ले, चंद्रमा पर ध्वज फहराने वाले देश क्रमशः कौन कौन है भाई? तो देखिए यहाँ पे तो ध्वज बहुत सारे देश फहरा रहे हैं, लेकिन आपको बता दें सबसे पहले रूस चंद्रमा पे, इसके बाद अमेरिका, इसके बाद चीन। तो हमारे देश का इंपोर्टेंट है ना। और भारत 15 नवंबर 2008 को चंद्रमा पे जाके अपने ध्वज को लगा दिया और यह साबित कर दिया रूस, अमेरिका और चीन को कि हम भी आप लोगों से कम नहीं है। समझ पा रहे हैं ना? चलिए इसके बाद आप देख सकते हैं भारत में झंडा समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, 23 जून 1947, याद रहेगा। 31 दिसंबर 1929 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, जिसको आप एनआईसी कहते हैं, के लाहौर, लाहौर अधिवेशन में रावी नदी के तट पर झंडा फहराया गया, जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। किसने किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। देख रहे हैं ना, भारत में कितने ऐसे पद हैं जिनकी मृत्यु के बाद ध्वज को झुकाया जाता है? आप बताइए, पद मतलब समझते हैं ना, पद में आपका राष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति है, प्रधानमंत्री है, लोकसभा अध्यक्ष है, चाहे विधानसभा, बहुत सारे पद होते हैं। तो तीन ही ऐसे पद हैं कि जिनके मृत्यु के बाद अपने ध्वज को झुकाया जाता है। तो आप कह सकते हैं राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री। और वर्तमान अगर राष्ट्रपति रहेंगे तो 12 दिनों तक हमारा ध्वज झुका रहेगा।
कितने दिनों तक झुका रहेगा भाई? बारह दिनों तक। अगर वही भूतपूर्व होंगे तो यह आपके कितने दिनों तक झुका रहेगा आप बता सकते हैं? तो सात दिन तक झुका रहेगा, याद रहेगा। और कितने पद हैं भाई? तो तीन ही पद हैं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देख लीजिएगा, हमारे देश का ध्वज है तिरंगा, अपने देश की शान है, हम लोगों की शान है। और देख रहे हैं कैसे फहर रहा है हमारा ध्वज, और फहरना भी चाहिए। झंडा गीत किसने लिखा था? तो श्यामलाल गुप्त पार्षद, देख रहे हैं आप। और झंडा गीत क्या है? तो विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। और झंडा को और किस नामों से? तो पताका, केतु, ध्वज, झंडा, ये सभी बोल सकते हैं आप। झंडे से संबंधित कुछ प्रश्न आपसे पूछेगा क्वेश्चन, और पेपरों में भी बहुत ज्यादा आता है, तो आप ध्यान दीजिएगा, पेपर में भी बहुत ज्यादा आता है कि लाल झंडा किसका प्रतीक है? तो क्रांति एवं खतरे का प्रतीक है लाल ध्वज। काला झंडा किसका है? तो विरोध का प्रतीक है, आप विरोध कर सकते हैं। पीला झंडा किसका प्रतीक है मित्र? तो संक्रामक रोगग्रस्त लोगों का प्रतीक। अगर कोई गाड़ी में कोई संक्रामक व्यक्ति को लेके आप जा रहे हैं तो आगे आपको सफेद, सॉरी, पीला झंडा लगाना ही होगा, ताकि उससे आपके चेक पोस्ट पे पुलिसकर्मी को यह समझ में आ जाए कि इसमें आने कोई संक्रामक व्यक्ति आ, रखा गया है। उल्टा झंडा किसका प्रतीक है? तो संकट का प्रतीक है, बाहुबली मूवी में देखे होंगे। और झुका झंडा किसका प्रतीक है? तो शोक का प्रतीक है। सफेद झंडा तो इसका आ, दो पॉइंट हो जाता है, नीचे भी सफेद है, हमने दो जगह रखवा दिया है, एक में शांति का प्रतीक है और एक में आत्मसमर्पण, जैसे पाकिस्तान किया था भारतीय ARMY के आगे, वह आत्मसमर्पण, तो आत्मसमर्पण कर सकते हैं। क्लियर है? नोट, विश्व में कौन सा ऐसा देश है जो अपने झंडे को बार-बार जलाता है, बार-बार जलाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह न्यूजीलैंड है भाई। कौन सा देश है? न्यूजीलैंड। क्लियर है? भारत में हर घर तिरंगा अभियान, हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत कब की गई थी? तो देखिए यह की गई थी 22 जुलाई 2022 को, लेकिन आपको पता है एक मास, लगभग एक माह नहीं, लगभग 20-22 दिन पहले ही कर दी गई थी। और यह 13 अगस्त से 15 अगस्त 2022 तक आपको अपने घर पे झंडा लगाना था। और ये घोषणा किसने किया था? तो नरेंद्र दामोदर दास मोदी। क्लियर है क्या? कब इसको बोले थे? 22 जुलाई 2022। कब इसको आपने लगाया था? तो 13 अगस्त से 15 अगस्त तक। क्लियर है क्या?
झंडे में तिल्लियों का रंग होता है तो गहरा नीला होता है, आप देख सकते हैं गहरा नीला। और ये तिल्ली है, आप देख सकते हैं। ये किस राज्य से लिया गया है? तो उत्तर प्रदेश से। किस राज्य से लिया गया है? तो आप कह सकते हैं उत्तर प्रदेश से लिया गया है भाई। किस राज्य से? तो उत्तर प्रदेश। शहर सारनाथ, पहले नाम ऋषिपत्तनम था। बनाया किसने था अशोक स्तंभ को? तो सम्राट अशोक ने। कब? 250 ईसा पूर्व की बात है, ईसा पूर्व नहीं है, ये ईस्वी हो जाएगा ना। आगे बढ़े हम, चला जाए। ये सही लिखा गया है, ईसा पूर्व ही है। लिया गया है तो ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है। कहाँ लिखा गया है? लिया गया है मुंडकोपनिषद। याद रहेगा क्या? चलें आगे हम। विश्व के किस देश के झंडे पे ए के फोर्टी सेवन का चित्र अंकित है भाई? देख रहे हैं कितना घातक है। तो महाद्वीप अफ्रीका है, देश मोजाम्बिक है, राजधानी मपुतो उन्नीस सौ तिरालीस। और ए के फोर्टी सेवन के आविष्कारक कौन है? तो मिखाइल क्लासिकेव हैं। कब किया था? 1948 से उनचास। कहाँ के रहने वाले थे? तो रूस के। किस देश के आ, बा, देश के बाहर भारतीय ध्वज को सर्वप्रथम किसने फहराया था भाई? तो उनका नाम है मैडम भिकाजी कामा, मैडम भिकाजी कामा। और उपनाम क्या है भाई? तो इनका, इनको भारत की माँ कहते हैं। कब फहराया था? 22 अगस्त 1907। और देश कौन सा था? तो जर्मनी। स्थान स्टटगार्ट, ये नगर है जहां पे मैडम भिकाजी कामा ने अपने ध्वज को फहराया था। समझ रहे हैं ना? तो आज का हाफ ट्वेंटी शो आपका मित्र समाप्त होता है। और एक बार और जाते जाते अठहत्तरवें स्वतंत्र दिवस की आपको और आपके पूरे परिवार को ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।